Hello and welcome to NDTV Sports, मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। 4 दिसंबर से भारत बनाम बांग्लादेश के बीच ओडीआई सीरीज की शुरुआत होनी है। शेरे बंगाल स्टेडियम में पहला ओडीआई मुकाबला खेला जाएगा। सुबह 11 बजे, रविवार के दिन सुबह 11 बजे टॉस होगा और 11:30 बजे से मुकाबले की शुरुआत हो जाएगी, यानी टीम इंडिया और बांग्लादेश के बीच पहले ओडीआई मुकाबले की शुरुआत हो जाएगी। इस बीच आपको बता दें कि इस प्लेइंग 11 में या फिर टीम के स्क्वाड की अगर बात करें तो भारतीय टीम के जो भी सीनियर खिलाड़ी थे जिनको आराम दिया गया था, उसमें रोहित शर्मा, विराट कोहली और केएल राहुल बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले में वापसी करते हुए नजर आएंगे। लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ ओडीआई सीरीज में सूर्य कुमार यादव जो है वो स्क्वाड का हिस्सा नहीं है, उन्हें इस सीरीज से आराम दिया गया है। तो कहीं ना कहीं स्काई की कमी खलेगी, लेकिन लगातार back to back Sky cricket खेल रहे हैं तो उन्हें भी आराम करने का मौका मिलना चाहिए। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि वर्कलोड मैनेजमेंट के तहत जो है सूर्य कुमार यादव को आराम दिया गया है ताकि वो भी रिलैक्स हो। अगले साल जो है 50 ओवर्स का जो वर्ल्ड कप होना है, जो कि भारत में ही खेला जाएगा, उसके लिए भी कहीं ना कहीं स्काई की मौजूदगी बहुत ही अहम रहेगी। तो इन सभी चीज़ों को मैनेज करते हुए टीम इंडिया जो है बांग्लादेश के खिलाफ 4 दिसंबर से ओडीआई सीरीज की शुरुआत करेगी। तो चलिए आपको बताते हैं कि आप भारत बनाम बांग्लादेश के बीच ओडीआई सीरीज का जो मैच है, जो मुकाबले होंगे, उसका लुत्फ आप कहां उठा सकते हैं। तो सबसे पहले सोनी लिव ऐप पे इसका लाइव स्ट्रीमिंग किया जाएगा। सोनी नेटवर्क पे भी ये मैचेज आप देख सकते हैं। इसके साथ आप डीडी पे भी तमाम मुकाबले जो है वो आपको देखने को मिलेगा। आप जियो टीवी पे ये भारत बनाम बांग्लादेश के बीच जो सीरीज खेला जाएगा उसके तमाम मुकाबले आप देख सकते हैं। क्योंकि देखिए भारत और बांग्लादेश की हम बात करते हैं तो रिकॉर्ड्स की भी बात कर लेते हैं इसी के साथ साथ, क्योंकि भारतीय टीम की अगर बात करें तो भारतीय टीम ने शेरे बंगाल स्टेडियम में अब तक कुल 19 मुकाबले खेले हैं, जिसमें 3 मुकाबले ऐसे हैं जिसमें भारतीय टीम को बांग्लादेश के हाथों हार का सामना करना पड़ा है और 8 बार ऐसा हुआ है जब भारतीय टीम ने बांग्लादेश के ऊपर जीत हासिल की, यानी बांग्लादेश को 8 बार हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ बता दें कि शेरे बंगाल स्टेडियम का इतिहास ऐसा है कि उस 19 मुकाबले में दो दो मुकाबले ऐसे, मतलब 2 पाकिस्तान के खिलाफ मुकाबले हैं शेरे बंगाल स्टेडियम में खेले गए भारतीय टीम के द्वारा, जिसमें भारतीय टीम को जीत हासिल हुई थी। 2 मुकाबले श्रीलंका के खिलाफ है जिसमें भारतीय टीम को जीत हासिल हुई थी और एक मुकाबला अफगानिस्तान के खिलाफ भारतीय टीम ने इस स्टेडियम में खेला था जिसमें भारतीय टीम को जीत हासिल हुई थी। अगर विनिंग परसेंटेज की बात करें तो 80 से 85% ऐसे अनुमान लगाए जा रहे हैं कि भारतीय टीम जो है ये मुकाबला, पहला ओडीआई मुकाबला अपने नाम करेगी। और अगर ऐसा ही प्रदर्शन जारी रहता है, यानी पहले ओडीआई मुकाबले में भारतीय टीम जीत के साथ शुरुआत करती है, तो उम्मीद करेंगे भारतीय फैंस के नाते कि भारतीय टीम जो है बांग्लादेश के खिलाफ ये ओडीआई सीरीज अपने नाम करे। और साथ ही साथ कहीं ना कहीं पहले न्यूजीलैंड के खिलाफ ओडीआई सीरीज को लेकर भी कहा गया था कि ये अगले साल होने वाले 50 ओवर के विश्व कप, 50 ओवर्स का जो वर्ल्ड कप होगा जो कि भारत में ही खेला जाएगा, उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो बहुत ही अहम श्रृंखला है। लेकिन दो मुकाबले ओडीआई मुकाबले जो है वो बारिश की भेंट चढ़ गए थे। अब बांग्लादेश में देखना होगा मौसम का मिजाज कैसा रहता है, वो भी अपडेट हम आपको मैच के पहले देंगे, प्लेइंग 11 भी बताएंगे। लेकिन अभी आपसे ये कहना है कि आप क्या उम्मीद करते हैं, भारतीय टीम का आगाज कैसा रहेगा, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ ऋषभ पंत को लेकर क्या कहना है, क्या ऋषभ पंत को बांग्लादेश के खिलाफ ओडीआई सीरीज में प्लेइंग 11 का हिस्सा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और स्पोर्ट्स से जुड़ी तमाम अपडेट्स और फीफा वर्ल्ड कप 2022 से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए NDTV Sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।